नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel First Investment. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड लेना है, प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सिनेरियो रह सकता है। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को अपनी प्रीवियस वीडियो पे बताया था कि मैं अब अपनी जो कम्युनिटी है वो थोड़ी इंक्रीज कर रहा हूँ एंड उसकी वजह से मैं और सोशल मीडिया मतलब मार्केटिंग की तरफ जा रहा हूँ। सो मैंने क्या करा है कि अब जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले बताया था, मैं अब यूट्यूब पे सिर्फ थ्री स्टॉक्स अपलोड करूँगा एंड जो दो स्टॉक्स होंगे वो मैं INSTAGRAM पे अपलोड करूँगा। यस गाइस, अब आप INSTAGRAM पे फॉलो कर सकते हैं मुझे, नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, आप वहां जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं। डेली आप लोगों को वहां पर टू स्टॉक्स प्रोवाइड हो जाएंगे। ओके, यहां पर हम आप लोगों को थ्री स्टॉक्स देंगे, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं। हमारा सबसे पहला स्टॉक है ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज। आज हम लोगों ने देखा था एफएमसीजी के अंदर बहुत ज़्यादा अच्छी अपमूव आई थी। सो ब्रिटानिया को जब मैंने स्टडी करा तो मैं पता चला कि एक ट्रायंगुलर पैटर्न के अंदर ये काम कर रहा है, ठीक है। और चांसेस आ रहा है, देखिए एक फॉल आया, हल्की सी एक रिकवरी आई एंड फिर एक फॉल आया। फॉल आने के बाद ये बिल्कुल वी शेप से रिकवरी करके एग्जैक्ट इस पॉइंट पे आ चुका है। Right now this stock is trading at three six six five. अगर ये थ्री सिक्स सेवन थ्री को ब्रेक कर देता है तो डेफिनेटली इसके ऊपर एक बाइंग आ सकती है और ये थर्टी सेवन हंड्रेड तक भी जा सकता है और उसको भी ब्रेक कर सकता है। तो स्टॉक अपने वॉच लिस्ट के अंदर रखेगा बिकॉज एक वी शेप रिकवरी आई है। आई थिंक मैंने जब भी देखा है वी शेप रिकवरी आ रही होती है तो जो बढ़िया स्टॉक्स होते हैं वो बहुत जल्दी से अपने हाई को ब्रेक कर देते हैं। So definitely I am watching this particular stock. Our next stock is UPL. UPL पे भी बाय करने की आप लोगों को अपॉर्चुनिटी दी जा रही है। मैं थोड़ा सा जूम करके आप लोगों को दिखाता हूं कि आप लोगों को क्लियर व्यू मिल जाए। यस, आप देखिएगा कि यहां पर हम लोगों ने ट्रेंड लाइंस को ड्रॉ करा तो पता चला कि एक बार ब्रेकआउट दिया and it gave a retest. Retest देने के बाद अपने प्रीवियस ब्रेकआउट कैंडल के ऊपर जाके क्लोजिंग दे दी है, ठीक है। प्लस यहां पर एक गैप था, इस गैप को भी इन्होंने फिल कर दिया है एग्जैक्ट, ठीक है। एग्जैक्ट जब जिस दिन ब्रेकआउट आया था, मैं आप लोगों को ट्रेंड लाइन के थ्रू दिखाता हूं, ठीक है। यस, देखिएगा जिस दिन ब्रेकआउट आया था उसी दिन इसने अपने रेजिस्टेंस को टेस्ट करा, जो कि एक गैप था क्योंकि गैप फिल होना था। गैप फिल होने के बाद उन्होंने देखा रीटेस्ट एंड रीटेस्ट आने के बाद उस गैप को भी फिल करके उस रेजिस्टेंस को भी क्रॉस करके इसने अपनी क्लोजिंग दे दी है। सो डेफिनेटली यहाँ पर एक रैली स्टार्ट हो सकती है। ये ऑलमोस्ट विद इन अ वीक और टू थ्री फोर डेज के अंदर अंदर ये फाइव ट्वेंटी, फाइव थर्टी को भी क्रॉस कर सकता है। तो स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर रखिएगा। Okay, our next stock is Laurus Lab.
लॉरेस लैब में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं आप लोगों को कब से बता रहा था ये वाला स्टॉक अराउंड मैंने आप लोगों को बताया था 300 के आसपास ये स्टॉक एक बार भी रिकमेंड करा था। अभी तो ये right now trading at 366 rupees, but अभी भी आप लोग एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं। देखिएगा ये जो ब्लैक कलर की लाइन देख रहे हैं, it's facing a multiple resistance, ठीक है, हमें मल्टीपल रेजिस्टेंस इसके अंदर देखने को मिल रहा था। इवेंचुअली उसे ब्रेक करा, ब्रेक करने के बाद नीचे आया, रीटेस्ट हुआ एंड दोबारा ऊपर गया एंड फिर नीचे आया एंड रीटेस्ट करके बाउंस करा। अब आप देखिएगा एग्जैक्ट इसी लेवल पे हम लोगों को एक रेजिस्टेंस मिल रहा था, ये एक जोन बना रहा था, इस जोन के ऊपर जाके आज इसने क्लोजिंग दिया। जो जोन का रेजिस्टेंस था that level is 365 और उसके ऊपर जाके क्लोज दिया। But we have to watch it again. अगर ये 368 के ऊपर जाता है definitely you can go for a buy, तब हमें चार टारगेट्स अच्छे मिल सकते हैं। बट अगर ये नीचे आता है तो हम लोगों को बाय नहीं करना है स्टॉक के अंदर, ठीक है, वरना हम लोग डिप के लिए वेट करेंगे एंड then bye करेंगे। ओके, सो ये थे हमारे थ्री स्टॉक्स। इसके अलावा मैं आप लोगों को निफ्टी बैंक निफ्टी बता देता हूँ। और निफ्टी बैंक निफ्टी ऑलवेज मैंने आप लोगों को कहा है कि आप लोगों को डिप के अंदर बाय करना है। बाय करने का आप देखिएगा, अगर मैं 15 मिनट्स का टाइम फ्रेम ओपन करता हूँ आप लोगों के लिए, देखिएगा 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे आप लोग यहाँ देख सकते हैं कि इस ट्रेंड लाइन को ये पूरे अच्छे तरीके से सपोर्ट कर रहा है, ठीक है, इस ट्रेंड लाइन को ये बहुत अच्छे तरीके से सपोर्ट कर रहा है। तो जब तक ये ट्रेंड लाइन ब्रेक नहीं होती है, ब्रेक होने के बाद भी हमें ट्रेड नहीं करना। अगर ये ट्रेंड लाइन जो रेजिस्टेंस वाली ट्रेंड लाइन है, राइजिंग चैनल की ट्रेंड लाइन है, अगर ये ब्रेक होती भी है तो भी हम लोगों को ट्रेड नहीं करना। हम लोग क्या करेंगे, जब तक इसके अंदर एक लोअर लोज और लोअर हाइज का कंफर्मेशन नहीं आता तब तक हम लोग सेल साइड में इनिशिएट नहीं करेंगे। ओके, अगर बाय चांस ये इसको अब यहाँ से ब्रेक कर भी देता है, मान के चलते हैं कि ये ट्रेंड लाइन हुई और ये ब्रेक हो गई, तो भी हम लोग शॉर्ट नहीं करेंगे। अगर आप लोग करते भी हैं तो हमारा जो टारगेट होगा वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूं, क्योंकि वहां से ये पर्टिकुलर स्टॉक भी रिवर्स कर सकता है। And that level is this, ठीक है, इस जोन के अंदर आके ये दोबारा बाउंस कर सकता है बिकॉज ये इसका प्रीवियस स्विंग लो है। अगर ब्रेक करा प्रीवियस स्विंग लो पे इसने डबल बॉटम बनाया एंड दोबारा ऊपर चला गया तो चांसेस आर हाई कि एक अप ट्रेंड अभी भी कंटिन्यू है। तो कंफर्मेशन जब तक शॉर्ट में ना मिले तब तक we don't go for a short, ठीक है। यस, अगर हायर लेवल्स पे मिलता है हम लोग शॉर्ट कर सकते हैं, बट इस लेवल पे शॉर्ट करने की सलाह आप लोगों को नहीं दी जाएगी। इसके अलावा अगर मैं ट्रेंड लाइन और ड्रॉ करता हूं तो आई थिंक कि ये बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से सूट कर रही है, ठीक है, ट्रेंड लाइन नो, ओके, सो यहाँ पर हम लोग अभी बाय साइड में नहीं है, बाय साइड में करना चाहो तो आप लोग जा सकते हो। देखिएगा मैं एक चीज़ और बताता हूँ, यहाँ पर आप लोगों को दिखाता हूँ मैं। First of all it create a double bottom, ये एक फॉल आया, ठीक है, यहाँ पर डबल बॉटम बनाया, उसके बाद ये क्या कर रहा है, एक वी शेप रिकवरी कराने के बाद अब यहाँ पर एक राइजिंग चैनल के अंदर काम कर रहा है। So yes you can go for a buy. अगर ये इसके नीचे का आप एक स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, अगर ये हिट होता है तो आप लोग एग्जिट कर दीजिएगा, बट आप लोग इस स्टॉप लॉस को होल्ड करके आप बाय कर सकते हैं, क्योंकि जो मैंने आप लोगों को बताया था 15,650, 14,650, 14,700, अगर वो आना होगा तो वो आ सकता है within one week, next week के अंदर अंदर, तो डेफिनेटली इस पोजीशन को होल्ड कर सकते हैं for a stop loss of, let me tell you again, आपका जो स्टॉप लॉस होना चाहिए वो होना चाहिए, अ, 14,520 का। यस, 14,520 से आप पोजीशन को होल्ड कर सकते हैं, और जब तक ये चैनल, अ, काम कर रहा है तब तक इस चैनल के अंदर भी आप लोग ट्रेड कर सकते हैं। Okay, same goes with Bank Nifty, but Bank Nifty में ज़्यादा बाय के लिए अभी नहीं हूँ, बैंक निफ्टी मुझे थोड़ा सा वीक लग रहा है। देखिएगा एक शार्प अप मूव आई, उसके बाद एक फॉल आया अपने 61% से इसने अप मूव स्टार्ट करी, उसके बाद एक ट्रिपल टॉप टाइप सिनेरियो बनाया एंड उसके बाद दोबारा नीचे आ गया। जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं करता, क्लोजिंग में कैंडल्स के ऊपर ब्रेक नहीं करती है, तब तक हम लोग बाय के लिए नहीं जाएंगे। मैं ये लेवल आप लोगों को एक बार बता देता हूँ, ये जो लेवल आ रहा है दैट इज 32,650। जब तक 32,650 के ऊपर एक 15 मिनट की कैंडल क्लोज नहीं करती है, you don't have to go for a buy in Bank Nifty as well. Short करने की सलाह भी आप लोगों को अभी नहीं दी जाएगी because there is a trend line going on. Just wait a second, देखिए ये एक ट्रेंड लाइन जा रही है, तो यहां पर हम लोग अभी बाय करने के लिए सोच सकते हैं जब ये ब्रेक होगा, बट शॉर्ट करने के लिए अभी नहीं, ठीक है। सो यही थी गाइस हम लोगों की एनालिसिस। अगर आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा एंड, uh, डिस्क्रिप्शन पे नीचे INSTAGRAM का लिंक है, आप जाके चेक कर सकते हैं हमारे टू स्टॉक जो आप लोग कल बाय कर सकते हो एंड रेगुलर अपडेट्स आपको वहां पर प्रोवाइड होंगे। सो गाइस मैं मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।